नमस्कार, कौन बोल रहे हैं?
डॉक्टर साहब किसलय बोल रहा हूँ।
अच्छा किसले जी, हाँ जी किसले जी झारखंड से बोल रहे हैं, प्लीज बोलिए किसले जी।
जी। डॉक्टर साहब ये तितिक्षा एक बार और स्पष्ट कर दीजिए डॉक्टर साहब, उसमें कुछ डाउट।
बहुत अच्छा जी। तितिक्षा शब्द का अर्थ है सहनम सर्व दुखानाम अप्रतिकार पूर्वकम चिंता विलाप रहितम तितिक्षा उच्यते। हर सुख या दुख को समान भाव से महसूस करना, विदाउट रिएक्टिंग टू it, इसी को तितिक्षा कहते हैं। हम आए क्यों हैं यहां, इस इस प्लेनेट पे आए क्यों हैं? खुद में सुधार करने के लिए। नहीं तो आप अरबपति हो या रोडपति, आपको याद कौन रखने वाला है कुछ समय बाद? कौन याद रखता है? ज्यादा से ज्यादा दिल्ली में एक सड़क आपके नाम की हो जाएगी, वो भी कुछ हजार साल, उसके बाद पूरी दिल्ली बदल जाएगी। तो ये स्थायी चीजें हैं ही नहीं। हम आए हैं अपने अंदर इंप्रूवमेंट करने के लिए। इंप्रूवमेंट कौन से? हमारे अंदर जो अहंकार, द्वेष, ईर्ष्या, काम, ये जो कमियां हैं इनको इंप्रूव करें। इंप्रूव करेंगे कैसे? जब तक समाज से ट्रांजैक्शन नहीं होगा। कोई होना तो चाहिए ना गुस्सा दिलाने के लिए। अब सन्यासी को काहे का गुस्सा? तो इसीलिए गृहस्थ आश्रम ही एकमात्र वो जगह है जहां तितिक्षा को स्थापित कर पाएंगे। आपको चारों तरफ लोग आएंगे और गुस्सा दिलाएंगे। आप बिल्कुल धार के जाइए, आज सुबह आज कुछ हो जाए मैं कतई गुस्सा नहीं करूंगा। इसका व्रत लीजिए। इसको हम बोलते हैं जो आप मन से व्रत लीजिए, खाने का नहीं, मन का व्रत लीजिए। आज मैं गुस्सा नहीं करूंगा, मैं इसको इंप्रूव करूंगा। आप अपने ऑफिस में बैठे, आपका सबॉर्डिनेट आया और उसने कुछ ऐसा कहा जो बहुत आपको गुस्सा आया, आप समझ जाइए तुरंत ये व्यक्ति मेरा टीचर है, देखो प्रैक्टिकल लेने आ गया। और अगर आपने गुस्सा कर दिया तो क्या हुआ, आप फेल हो गए। और अगर आप गुस्सा नहीं कर पाए तो आप पास हो गए, वो फेल होके चला गया। हर बार आप इसको प्रैक्टिस कीजिए। एक एक उठाइए अहंकार। स्वामी शिवानंद, जिस शिवानंद आश्रम भी है उत्तराखंड में, रोज रात को उनके आश्रम में उनके कमरे में से चीखने की आवाज आती थी। और चीखते कौन थे? स्वामी शिवानंद खुद चीखते थे। मारने की आवाज आती थी और चीखने की आवाज आती थी। सारे शिष्य घबरा जाते थे, रोज रात को उनकी कुटी के चारों तरफ इकट्ठे हो जाते थे। ये कौन है जो रात को आके गुरुजी को पीटता है? सुबह आते थे तो कई बार गुरुजी के हाथ पे निशान दिखते थे पिटाई के। एक बार एक शिष्य ने हिम्मत करके पूछ ही लिया कि गुरुजी ये आपको मारता कौन है रात को, आप तो साक्षात परमात्मा है। तो स्वामी शिवानंद ने बोला बस यही तो बात है। क्या होता है सुबह से लेकर शाम तक इतने बड़े बड़े लोग मेरे सामने साष्टांग प्रणाम करते रहते हैं, ये मंत्री संतरी पता नहीं कौन कौन आके मुझे प्रणाम करता है, तो मेरे मन में ये आने लगता है यार मैं सच में बहुत अच्छा हूं, मैं तो बहुत ही मतलब कोई महान ही व्यक्ति हूं। तो रोज रोज रात को मैं खुद को चप्पल से मारता हूं, ये याद दिलाने के लिए कि मुझ में कमियां हैं, इसीलिए मैं इस ग्रह पे हूं। यहां आता वही है जिसे कुछ नहीं आता, जिसे आता है वो यहां नहीं आता। हम फिर से कहेंगे, इस धरती पे आता वही है जिसे कुछ नहीं आता, और जिसे आता है वो इस धरती पे आता ही नहीं है। भले प्यून हो या प्राइम मिनिस्टर, हम सब आए ही इसीलिए हैं कि व्यक्तिगत उत्था, उत्थान करें, जिसको कहते हैं आत्म मोक्षार्थम, और रास्ते में जगत हिताय करते चले। जगत हिताय एंड आत्म मोक्षार्थम। जगत हिताय के लिए तीन आश्रम हैं, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ और वानप्रस्थ, और अंतिम आश्रम केवल आत्म मोक्षार्थम। इनफैक्ट वानप्रस्थ दोनों का ओवरलैपिंग है, वानप्रस्थ में ये शिफ्ट हो जाना चाहिए। क्या हम उत्तर दे पाए आपका? किसले जी? चलिए अगला प्रश्न।
सर नमस्कार, अंकुर शर्मा बोल रहा हूँ।
हाँ, कहां से बोल रहे हैं अंकुर जी?
सर मैं काफी दूर से बोल रहा हूँ, एस्टोनिया, यूरोप।
यूरोप में एस्टोनिया से अंकुर जी बोल रहे हैं। आप बिल्कुल करीब हैं अंकुर जी, बिल्कुल दूर नहीं है, हमारे बिल्कुल समक्ष हैं और आपकी आवाज हम सुन पा रहे हैं।
जी। <laughs>
प्लीज बोलिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
जी।
अ, मेरा प्रश्न थोड़ा सा हो सकता है शब्द मेरे ठीक ना हो, बट थोड़ा सा डायरेक्ट है। हमने ब्रह्मचर्य की बात की तो उसमें आपने आयु बताई पच्चीस वर्ष तक,
हम्म।
बट हम बात करते हैं एडल्ट होने की, या फिर हम थोड़ा सा और पीछे जाते हैं, अपने ही समाज में देखते हैं तो उसमें भी हम जान पाते हैं कि जो शादी की उम्र है या जो संतति के लिए जो उम्र है वो आज भी लीगली कुछ और है, और कहीं ना कहीं अपने भारतीय पद्धति को छोड़ के बाकी के देशों की पद्धति को देखें और जहाँ पर आश्रम इतने सटीक नहीं फॉलो हो रहे हैं, और उसके बीच में इस थ्योरी को या इस पर्टिकुलर चीज को लगा के क्या ये इसको एक ब्लॉकर की तरह देखें या इसको एक एनेबलर की तरह देखें?
<laughs> बहुत अच्छा प्रश्न है अंकुर जी का।
ये काफी
अंकुर जी का प्रश्न यह है कि क्या ये 25, 50, 75 रिजिड बाउंड्रीज हैं या फिर इनको काल और समय के अनुसार एडजस्ट किया जा सकता है? बहुत खूबसूरत प्रश्न है। इसीलिए हमारे शास्त्रों में जब लड़की शादी करती है उसके बाद उसे श्रीमती कहते हैं। श्रीमती का अर्थ क्या होता है? श्री मतलब लक्ष्मी समान, मति मतलब बुद्धि। जिसकी बुद्धि स्वयं लक्ष्मी समान हो वही तो घर चला सकती है।
अन्यथा घर नहीं चला सकती वो भी। सो इसीलिए जब परिपक्वता की उम्र हर समाज में अलग है, और अंकुर जी शायद आपने पिछली चार क्लासेस अटेंड नहीं की, उन क्लासेस में हमने बात की थी कर्म कांड और ज्ञान कांड, दो कांड हैं हमारे वेदों के। कर्म कांड काल बाधित है। काल बाधित मतलब वो समय और स्थान के अनुरूप बदले जाएंगे, और ज्ञान कांड काल और समय के परे है। सो ये जो आश्रम व्यवस्था है ये ज्ञान कांड में नहीं कर्म कांड में है। आश्रम व्यवस्था इज अ मेंटल आश्रम। यदि आप मान लीजिए इसी आश्रम व्यवस्था से विवेकानंद चलते तो अभी तो गृहस्थ आश्रम में उनकी मृत्यु ही हो जाती। ठीक, विवेकानंद 33 साल की उम्र में सारे आश्रम क्रॉस करके चल दिए। उनके बारे में किसी ने कहा भी है कि वो मस्ती में, वो महफिल में, वो अंजुमन इरफानी में, मस्ती महफिल मतलब जिंदगी के उतार चढ़ाव, जिंदगी की मस्तियां, जिंदगी के राग रंग, वो मस्ती में, वो महफिल में, वो अंजुमन इरफानी में सब जाम पकड़ बैठे ही रहे, वो पी भी गए, छलका भी गए। सो यदि हम इन आश्रमों को बहुत जल्दी कवर कर लें और अच्छा है, पर अगला आश्रम तभी हो जब पिछला कवर हो जाए, क्योंकि अगर विद्या प्रॉपर नहीं है तो आप गृहस्थ को बर्बाद कर देंगे। और अगर गृहस्थ में आपने तितिक्षा नहीं सीखा, गृहस्थ में आपने यज्ञ नहीं किए, तो वानप्रस्थ में भी आपका मन घर में ही लगा रहेगा। और अगर वानप्रस्थ में भी घर में मन है तो संन्यास का सवाल ही नहीं होता। तो ये जुड़े हुए हैं। आदि शंकराचार्य ने 17 साल की, 16 साल 17 साल की उम्र में Bhagavad Gita लिख दी थी। वो सन्यासी हो गए थे उससे पहले, तो उन्होंने इसको फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। सो एक लाइन में उत्तर यह है, आप इसको बिल्कुल फास्ट फॉरवर्ड कर सकते हैं अंकुर जी। और इसका एक कारण भी है, क्योंकि जो आदमी आपको 15 साल का लगता है वो 15 साल का है नहीं, वो इस जन्म में अभी 15 साल का है, इससे पहले पता नहीं कितने जन्म वो ले चुका है और उसकी कोई महान यात्रा बाकी होगी। इसीलिए अभी वो दिख 15 साल का रहा है, पर उसकी बुद्धि 85 साल की हो सकती है, जैसे आदि शंकराचार्य की थी। सो हमारी अंतरात्मा एक एटर्नल जर्नी पे है और इस आश्रम को, these are mental stations, you can fast forward it, but without completing course don't fast forward it. Have I answered Ankur ji?
Ji sir, धन्यवाद।
अगला प्रश्न।
सर एक प्रश्न मेरा सर मेरा एक प्रश्न।
हाँ, वीर सिंह हम नाम पढ़ पा रहे हैं, कहां से बोल रहे हैं वीर?
सर सर नमस्कार, मैं न्यू दिल्ली से बात कर रहा हूँ, मूलतः भोपाल का हूँ।
चलिए भाई, राजधानी से वीर सिंह बताएंगे, बोलो वीर।
अ, सर मेरा एक प्रश्न था कि जो तीसरा वानप्रस्थ आश्रम के बारे में आपने बताया था, उसमें आपने मत बताया कि सबको माफ करना सीखना चाहिए, हमें माफ करने का हमारा ध्येय होना चाहिए।
हम्म
मेरा प्रश्न ये है कि हम इसी को गृहस्थ आश्रम में भी इम्प्लीमेंट कर सकते हैं क्या? तो माफ करने का जो विशाल हृदय है।
बिल्कुल आपने सही कहा।
क्या है, as they say begin with the end in mind. महान व्यक्ति वो होता है जो पहला कदम तब रखता है जब उसको अंतिम कदम का पता हो। Begin with the end in mind. यही बड़ी बड़ी कंपनी से चेयरमैन होते हैं, इसीलिए कहते हैं इनमें विजन है, इनको पता है कहां जाना है। So begin with the end in mind. End क्या है? आत्ममोक्षार्थम। तो इसको हम हर आश्रम में प्रैक्टिस कर सकते हैं, पर वानप्रस्थ आश्रम में यह फल पक जाना चाहिए। अगर वानप्रस्थ आश्रम में आप फॉरगिव करना नहीं सीख पाए तो संन्यास का सवाल ही नहीं उठता। और उसका आदर्श बनाइए बच्चों को। अच्छा, ये क्या होता था इस जमाने में, जो वानप्रस्थी होते थे या जो संन्यासी होते थे, ये कई बार आश्रम में चले जाते थे और बच्चों को पढ़ाते थे। अब होता यह था, जो नए बच्चे आ रहे हैं उनकी उम्र पचास साल है और गुरु की उम्र होती थी सत्तर साल। अब आप एज, एज का गैप देखिए, पैंसठ साल का अंतर। बच्चे के एक लाइन से गुरु उसका चरित्र समझ जाते थे, इतना एज गैप होता था। मां शारदा ने विवेकानंद जी को कहा कि वो चाकू मुझे पास करो। विवेकानंद ने चाकू की धार अपने हाथ में रख के हत्ते की तरफ से मां को पकड़ाया। मां ने विवेकानंद से चाकू लेके कहा, विवेकानंद, ओ नरेंद्र, तुझ में बहुत सत्व है। चाकू पकड़ाने से गुरु लोग समझ जाते थे व्यक्ति का चरित्र कैसा है। तो अभी क्या होता है, कई बार हम देखते हैं इंजीनियरिंग कॉलेजेस में और कई कॉलेजेस में जो पढ़ रहा है और जो पढ़ा रहा है उसमें एक साल का अंतर है। वो पिछले साल उसने इंजीनियरिंग पास की थी, अब वो पढ़ाना चालू कर दिया किसको, जो इस साल फाइनल ईयर में है। अब इसमें क्या होगा, वो जो अनुभव से सीखा है जीवन के, इसीलिए गुरु की तलाश मस्ट है। वो बहुत कुछ यूं ही दे देता है। इसीलिए अपन हनुमान चालीसा में भी कहते हैं, कृपा करहु गुरुदेव की नाई, मुझ पे गुरुदेव की तरह कृपा करें। क्या हमने आपका उत्तर दिया वीर?
बहुत अच्छे से मुझे मेरा उत्तर मिला और आपको मैं नमस्कार करता हूँ। धन्यवाद।
Thank you. अगला कोई प्रश्न?
सर
ये है छवि जैन। कहां से है छवि?
सर करनाल से, हरियाणा।
करनाल हरियाणा से। छवि बताइए।
Sir my question is related forgiveness. आपने कहा, जैसे वीर सर ने कहा uh, कि अच्छा होना, सर आपको कहाँ तक लगता है कि अच्छा होना बहुत अच्छी बात है?
हम्म, हम्म।
Like we take an example from our history, Ramchandra ji इतने अच्छे भगवान, उन्हीं को ही चौदह साल का वनवास हुआ। अब रानी लक्ष्मीबाई को देख लीजिए आप, twenty nine years of age she died. उन्होंने इतना अंग्रेजों के अगेंस्ट किया, फिर भी लाइक like, उनकी पूरी जिंदगी इतने दुख में बीती।
<laughs>
फिर आपको लगता है अच्छा होना सब अच्छा ही हो रहा है? मतलब इवन now.
बहुत अच्छा प्रश्न छवि ने पूछा। और प्रश्न एक लाइन में हम कहें तो छवि ये पूछ रही है करनाल हरियाणा से, करनाल जो कर्ण की जमीन है वहां से पूछ रही हैं कि क्या अच्छा होना अच्छा है?
हाँ।
अच्छा प्रश्न है ये। सो, एक बार एक गुरु से शिष्य ने पूछा कि गुरुजी सब लोग मेरी अच्छाई का बहुत फायदा उठाते हैं, मैं क्या करूं? तो गुरुजी ने मुस्कुरा के पूछा, बेटे वो अच्छाई किस काम की जिसका किसी को फायदा ना हो?
अब हम आपके प्रश्न का स्पेसिफिक उत्तर दें, ये तो दार्शनिक उत्तर हो गया, ठीक। आपने राम जी के बारे में कहा, सीता राम का भी जीवन देखें, इतना अच्छा होने से क्या नुकसान हुआ। अगर आप पूरे रामचरित को पढ़ेंगे, रामचरितमानस एक हजार से ज्यादा पेज की है, हमने चार पोस्ट ग्रेजुएशन किए हैं छवि पर, जिंदगी में हमने जो सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ पढ़े हैं उनमें से एक रामचरितमानस है। I will suggest all of you to go through it, it's phenomenally good. Ram ji ने जब वनवास उन्हें हुआ था, ये हमें लगता है कि उनके साथ कुछ गलत हुआ था। जब राम से सबने पूछा कि ये गलत हो गया, तो राम ने कहा ये जो वनवास है ये वास्तव में वनवास है या कोई छुपा हुआ वरदान? ये तो भविष्य की गर्भ में छुपा है, क्योंकि इंद्र की हजार आंखें हैं, वरुण की सौ आंखें हैं, और मेरी और आपकी तो दो ही आंखें हैं। कितनी बार ऐसा होता है, जो चीजें हमें शुरू में लगती हैं बहुत अच्छी हैं, बाद में उसी पे हम रोते हैं। और कितनी बार ऐसा होता है कई चीजों पे जिसमें हम रोते हैं, बाद में वही चीजें हमें बना डालती हैं। तो क्या वनवास है और क्या सही है, इसको बहुत जल्दी बताना सही नहीं होगा। दूसरी चीज, जब राम वहां से गए थे तो एक नौसिखिए थे। राम ने अपने जीवन में जो कुछ सीखा वो उस वनवास में ही सीखा है। धरती के महानतम गुरुओं से उन्होंने ज्ञान लिया और उन सब गुरुओं से ज्ञान के बाद, इसीलिए जो गए थे वो श्री राम थे, जो लौटे थे वो प्रभु राम थे, क्योंकि वो तपस करके आए थे। सो कई चीजें जीवन में हमें बनाने के लिए होती है। रामधारी सिंह दिनकर लिखते हैं, बरसों तक वन में घूम घूम सह धूम धाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य ना हर दिन होता है, देखें आगे क्या होता है। ये जो विपरीत परिस्थितियां होती हैं ये आपको बनाती हैं। आज हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री अगर विपरीत परिस्थितियों से नहीं गुजरे होते तो उनमें वो मैच्योरिटी आती ही नहीं। याद रखिए, जिस भी समस्या का समाधान है वो समस्या नहीं है, it is not a problem, it's just a situation. And अगली चीज, कोई भी समस्या स्थायी हो ही नहीं सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि हम खुद ही अस्थायी हैं। We are too temporary to have permanent problems in life.
अब आपके प्रश्न का झांसी की रानी पे हम नाम पाते। आपने कहा झांसी की रानी असफल हो गई, इतना अच्छे होने से क्या मतलब, उनकी मृत्यु हो गई। बिल्कुल ठीक बात। आज आप ये बताइए, दिल्ली के चौराहों पे या पूरे हिंदुस्तान के चौराहों पे झांसी की रानी की मूर्तियां हैं या उस अंग्रेज की मूर्ति है जो उन्होंने उसको हराया था? बताइए। आज गुरु अर्जन देव को आप पूछते हैं कि और जहांगीर को पूछते हैं? आज आप गुरु गोविंद सिंह की जयंती मनाते हैं कि औरंगजेब की जयंती मनाते हैं? जबकि औरंगजेब जीता था और गुरु गोविंद सिंह के दो बच्चों को जिंदा चुनवा दिया था। आज आप शिवाजी महाराज के नाम पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाते हैं या फिर जयसिंह के नाम पे बनाते हैं? हराया था ना जयसिंह ने तो शिवाजी को, तो शिवाजी तो वहां हार गए थे। आज आप महाराणा प्रताप की हल्दी घाटी को सर पे लगाते हैं या अकबर मेमोरियल बनाते हैं? हारे थे ना महाराणा प्रताप भी। गुरु अर्जन देव मारे गए, उनको उनकी, उनकी हत्या करी थी जहांगीर ने। ये सब कौन थे? आज आप भगत सिंह के से मोटिवेटेड होते हैं या फिर जनरल डायर से मोटिवेटेड होते हैं? तो किसने किसको मारा, ये छद्म दृष्टि है। जब आप दूर तक देखेंगे तो हार जीत की परिभाषा कई बार 180 डिग्री अपोजिट होती है। उनकी हार में भी वो गौरव और शौर्य था कि वो सदियों तक झांसी की रानी हमें मोटिवेट करती है। और जो जीता उसकी जीत में भी इतनी कमजोरी थी कि उसकी जीत निस्तेज थी। क्या हमने आपका उत्तर दिया Chhavi?
Thank you so much sir, आज मुझे आंसर मिला अपने क्वेश्चन का।
Thank you.
Sir आप एक वन
अमरी
सर,
सर एक
छवि हम वापस आएंगे आपके पास, पर अभी दूसरे लोगों को हम समय दे दें।
okay sir,
sir,
हाँ हाँ,
thank okay thank.
sir हमें
डॉक्टर ख्याति दवे कहां से हैं? डॉक्टर ख्याति दवे
अहमदाबाद गुजरात से सर।
गुजरात अहमदाबाद से ख्याति प्रश्न पूछेंगी, बोलिए ख्याति।
सर मेरा एक क्वेश्चन ये है कि आपने जो चार लेवल बताए हमें जीवन के, जो चार पड़ाव है, तो आगे आपने वो पड़ाव के बारे में उसका आंसर दिया कि उसका कोई टाइम लिमिट नहीं होता फिक्स, यानी एक से पच्चीस साल, पच्चीस से पचास, ऐसा करके। तो वो भी एक मेरा क्वेश्चन था पहले का, पर वो आ गया। अभी ये उसके ही रिलेटेड आगे एक क्वेश्चन है कि हमारा जो इंटरनल जर्नी है, ये इसके जो चार लेवल है अलग-अलग, तो हम कैसे समझे कि हमारे ये पहला लेवल खत्म हुआ, जैसे ब्रह्मचर्य, फिर आगे का आया गृहस्थ आश्रम, तो ये हम कैसे समझ पाएंगे कि हमारा ये लेवल खत्म हुआ और आगे बढ़ पाए?
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। आ, जब आपका बहुत प्रश्न, अच्छा प्रश्न है। ख्याति ने पूछा हमें पता कैसे पड़ेगा हमारा ये लेवल समाप्त हो गया, ये वीडियो गेम का ये लेवल क्रॉस कर लिया हमने। बिल्कुल सच बात है। जब आप इस आश्रम में होंगे जिसको आप ब्रह्मचर्य कहते हैं, तो हमने आपको चार पांच चीजें साधने को बताई हैं। अगर वो सद गई तो आप उस आश्रम को क्रॉस कर गए, भले वो दो साल में साध लें या पचास साल में भी कई लोग एकाग्रता को नहीं साध पाते। ठीक।
चार चीजें हमने आपको बता दी हैं गृहस्थ में साधने की, वो सद गई, आप उसके पार हैं। ठीक, क्योंकि ये सदना अगले को साधने का स्टेप है। बिना तितिक्षा के आप माफ नहीं कर पाएंगे किसी को। सो तितिक्षा फॉरगिवनेस के लिए जरूरी है, पर इसका मतलब ये नहीं है जैसा वीर ने पूछा था हरियाणा से कि दिल्ली से कि क्या हम इसके बाद वो करें। आप ब्रह्मचर्य आश्रम से ही प्रैक्टिस कर सकते हैं तितिक्षा की, आप आज से प्रैक्टिस कीजिए। उन प्रैक्टिसेस को हम आज भी कर सकते हैं, पर उस समय वो फलित हो जाना चाहिए, नहीं तो आप आगे नहीं जा पाएंगे। और जब आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई भाव न बचे, तभी हम समझेंगे कि हमें संन्यास प्राप्त हो गया। ना मैं किसी का ना कोई मेरा, सबके लिए एक जैसा भाव। तो ये अपने आप हमें अंदर से महसूस होगा, इसी को मोक्ष कहते हैं। क्या हमने उत्तर दिया क्या थी?
जी दिया।
धन्यवाद। आ, कौन पूछेंगे?
Thank you.
सर।
कौन?
अमरीश।
अमरीश कहां से बोल रहे हैं?
अ, सर अमरीश।
हाँ अमरीश बोलिए, कहां से?
सर इंदौर से बोल रहा हूँ।
इंदौर से अमरीश प्रश्न पूछेंगे जी।
अ, जी इंदौर से बोल रहा हूँ। अ, सर मेरा जो प्रश्न है वो है अ, जो आपने राजा बेटा सिंड्रोम बताया या एबिलिटी टू से नो वाली बात बताई है, जो बच्चों को सिखाना चाहिए या हमें भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। अब एबिलिटी टू से नो तो जरूर प्रैक्टिस हो जाती है, but ability to accept no जो है वो एक बड़ा क्रिटिकल हो जाता है। Normally people lose you know अपना ब्लड प्रेशर उसी चीज पे बढ़ाते हैं सर। तो वो बताइए, वो हम कैसे सीख सकते हैं, एबिलिटी टू एक्सेप्ट नो?
देखिए वो राजा बेटा सिंड्रोम का दूसरा पहलू वही है, जो ना कह नहीं सकता वो ना सुनेगा भी नहीं फिर, ठीक है। और वो राजा बेटा सिंड्रोम से बड़ा हुआ, उसने कि, हमने किसी को ना नहीं कहा तो हम किसी की ना नहीं सुनेंगे। ये सब चीजें अगर आप अभी की रामायण भी देखें तो हम आपको सजेस्ट करेंगे आप रावण का दरबार देखिए। रावण के दरबारी रावण को खूब सार बार, बहुत बार ना कहते हैं, पर फिर भी रावण उनकी सुनता है। जो महान लीडर होता है वो हमेशा ना को रेस्पेक्ट करता है। और अगर एक ऐसा लीडर है जिसने अपने आसपास सारे हाँ वालों को इकट्ठा कर लिया है, उसका पतन निश्चित है। हाँ का क्या मतलब? हाँ का मतलब ये जो मैं सोच रहा हूं वैसे ही सब सोच रहे हो। अगर सभी वैसे सोच रहे हो तो फिर मैं आप लोगों को तनख्वाहें क्यों दे रहा हूं? मैनेजमेंट में एक कहावत है, if in a organisation two people always agree at a point, if in a organization two people always agree at a point, then one of them is unnecessary. तो उनमें से एक को नौकरी से निकाल दी। नए विचार तब आएंगे जब आप ना को रिस्पेक्ट करेंगे।
ना को रिस्पेक्ट नहीं करने से समाज का पतन होता है। हाँ, पर ना बोलने वालों को ना बोलने का तरीका आना चाहिए। अगर वो ढंग से नहीं बोलेंगे तो उनके ना को कंडेम किया जा सकता है। इसलिए ना बोलने वालों को तरीका सीखना चाहिए, और तरीका सीखने का सबसे अच्छा तरीका है रामायण देखिए जो आ रही है। राम भगवान ने तो सबको ना कहा है, कहलाते हैं मर्यादा पुरुषोत्तम, पर पिताजी ने बोला मत जाओ वनवास पे, मना कर दिया पिताजी को। माताओं ने बोला रुक जाओ, उनको भी मना कर दिया। और ना शब्द उन्होंने बोला ही नहीं है, वो मना भी कर देते और किसी को पता भी नहीं पड़ता उन्होंने मना कर दिया। भरत मनाने पहुंच गए, उनको मना कर दिया। गुरु वशिष्ठ उनको मना कर दिया, रा, राजा जनक उनको मना कर दिया, सबको तो मना किया उन्होंने। पर आप देखिए मना करते समय नो शब्द उन्होंने यूज ही नहीं किया। तो आप उसको लाइव देखिए रामचरितमानस में या रामायण में कि राम कैसे मना कर जाते हैं और सामने वाले को पता ही नहीं पड़ता। ये स्किल है how to से नो। उसको एक लाइन में हम कहें saying no with a dying desire of yes inside. ऐसे दिखाइए कि आप यस कहने के लिए लालाई।
आ, सर मेरा प्रश्न ये था कि पहले जो आपने चार आश्रम्स के फॉर्मेट्स बताए हैं, इसमें आ, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि सौ साल की उम्र होनी चाहिए।
जी। जी।
अब हमारा लाइफ स्पैन तो यहाँ पर कम हो चुका है, साठ पैंसठ से ज्यादा आजकल हम, मतलब मुझे नहीं लगता कि मैं साठ पैंसठ या सत्तर से ज्यादा रहूंगा।
ठीक है, ठीक है, अपना प्रश्न पूछिए।
दूसरी बात यह है कि मैं, मैं अभी बत्तीस के आसपास का हूँ और अभी तक मैंने शादी नहीं।
জল দিও না, এই জল দাও না, এই এদিকে এসো, এদিকে এসো।
ओके, तो हाँ पूछिए।
हेलो,
जी जी,
तो अभी तक मैं थर्टी टू के आसपास हूँ और मैंने अभी तक शादी भी नहीं की, तो मेरे पास यहाँ से बचते हैं तीस पैंतीस साल। अब इस तीस पैंतीस साल में मैं ये आश्रम इनको कैसे पूरा करूंगा?
बहुत सही बात है। तो अनुदत्त अच्छा प्रश्न है। उन्होंने कहा मैं तीस साल के ऊपर का हूं, अभी तक मैंने शादी नहीं की, इतने सारे आश्रम बचे हैं, बहुत सारा होमवर्क इकट्ठा हो गया है। So how to deal with it? It is a good question Anudatt. Let me again repeat, ये ashram are mental ashrams. You don't need to physically go through it, you just need to mentally go through it. Like for example, जब आदि शंकराचार्य का शास्त्रार्थ हो रहा था मंडन मिश्र के साथ, और शर्त यह थी कि मंडन मिश्र कह रहे थे कर्मकांड सही है, उनसे मोक्ष मिलेगा। आदि शंकराचार्य कह रहे थे नहीं, ज्ञानकांड से मोक्ष मिलता है। तो निर्धारित यह हुआ कि वो डिबेट करेंगे, और अगर शंकराचार्य डिबेट जीते तो मंडन मिश्र सन्यासी हो जाएंगे, और अगर मंडन मिश्र डिबेट जीते तो शंकराचार्य गृहस्थ हो जाएंगे। और ये चर्चा हुई, डिबेट, और डिबेट में उनका जज बनाया गया मंडन मिश्र की पत्नी को ही। अब देखिए उनका भी कैसा धर्म संकट रहा होगा उनकी पत्नी का। पति के संन्यासी होने का क्या मतलब है, वो भी संन्यासी हो ही जाएँगी फिर तो। अब वो जज बनी, तो जज बनते ही उन्होंने पहला ऑब्जेक्शन लिया शंकराचार्य पे कि मैं मान सकती हूं कि आप वानप्रस्थ और संन्यास और ब्रह्मचर्य तीनों आश्रम पे आप डिस्कस कर सकते हैं, पर आप गृहस्थ आश्रम पे कैसे डिस्कस करेंगे? आपने तो शादी नहीं की अनुदत्त की तरह अभी, तो जब आपने शादी नहीं की तो आप कैसे डिस्कस करेंगे? आप एलिजिबल नहीं है इस शास्त्रार्थ के लिए। And Adi Shankaracharya really admitted it and he said yes I agree.
hmm.
बिना किसी चीज को समझे मैं कैसे जान जाऊंगा कि उसमें कुछ नहीं है? तो आदि शंकराचार्य फिर उस डिबेट से उठ के चले गए। उन्होंने अपनी आत्मा को अपनी योग साधना से शरीर में निकाला, एक दूसरे राजा के शरीर में अपनी आत्मा को प्रवेश कराया। कुछ साल गृहस्थ आश्रम राजा के शरीर से भोगा, उसके बाद डिबेट में आए। तो ये मेंटल है, you don't need to physically go through it. Does that make sense?
Okay.
तो आज की ये जो सेशन हुआ है सर, इस पर कोई अच्छी बुक यदि वो थोड़ा डीप में अंडरस्टैंड करने के लिए कोई बुक रिकमेंड कर दीजिए, इंटरेस्टिंग।
जी, आप, हमने पहले कहा आप लोग तत्व बोध से शुरू कीजिए, तत्व बोध, उसके बाद आप आत्मबोध पढ़िए। ये दो किताबें जब हो जाएं फिर आप हमसे फिर से संपर्क कीजिए।
ओके।